दोस्तों नमस्कार। Shahrukh Khan के बेटे aryan khan ने दोस्तों एनसीबी यानी कि नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की कस्टडी में इतना बड़ा खुलासा कर दिया है जिसकी शायद परिकल्पना Shahrukh Khan ने भी नहीं की होगी। दरअसल aryan khan ने एनसीबी के सामने पूछताछ के दौरान ये खुलासा किया है कि वो शौकिया तौर पर drugs लेते हैं और वो drugs पिछले चार साल से लगातार लेते आ रहे हैं। दोस्तों आप लोग समझ सकते हैं कि जो Shahrukh Khan की तरफ से स्टेटमेंट निकलकर सामने आया था और उनके तमाम जो रिलेटिव की तरफ से कि वो तो बच्चे हैं, उन्हें तो कुछ भी पता नहीं है और Shahrukh Khan को भी इस बात की जानकारी नहीं है, इस तरीके का उनकी तरफ से स्टेटमेंट दिया गया था। लेकिन अब एनसीबी के सामने जब Shahrukh Khan के बेटे aryan khan की चूड़ियां टाइट की गईं तो वो खुद ही सच उगलने लगा और इतने बड़े दोस्तों सच से उसने पर्दाफाश किया है कि पिछले चार साल से वो लगातार drugs ले रहा है और शौकिया तौर पर ले रहा है। तो दोस्तों ऐसे में सवाल ये उठता है कि बॉलीवुड के जो किंग खान है दोस्तों, जो स्वघोषित दरअसल किंग खान है Shahrukh Khan, पिछले चार साल से उनका बेटा drugs ले रहा था। Drugs जाहिर तौर पर उसके पास तक पहुंचाया जा रहा होता, तमाम पैडलर के ज़रिए पहुंचाया जा रहा होगा। तो क्या इस बात की जानकारी Shahrukh Khan को वाकई में नहीं थी या फिर अपनी छवि को जो है साफ सुथरा रखने के लिए उनकी तरफ से ये कहा जा रहा है कि उन्हें तो इस बात की भनक भी नहीं थी, बच्चे हो हैं, इनसे गलतियां हो जाती हैं। लेकिन एनसीबी की कस्टडी में aryan khan का ये खुलासा कि वो पिछले चार साल से लगातार drugs ले रहे हैं। आपको पता होगा ग्यारह लोगों को गिरफ्तार किया गया था उस क्रूज से जो कि मुंबई से गोवा जा रही थी, उसमें पार्टी चल रही थी जहां पर एनसीबी की स्पेशल टीम ने छापेमारी की और ग्यारह लोगों को गिरफ्तार किया जिसमें Shahrukh Khan के बेटे aryan khan भी थे। तो जब उन्हें दोस्तों गिरफ्तार किया गया तो बॉलीवुड के तमाम बड़े-बड़े सेलिब्रिटी ने ये बात कही थी कि वो तो इनविटेशन के तौर पर, चीफ गेस्ट के तौर पर वो वहाँ पर गए थे, उन्हें इनविटेशन दिया गया था, वो इन सारी चीज़ों में कैसे इन्वॉल्व हो सकते हैं। लेकिन जब एनसीबी ने दोस्तों अपने तरीके से पूछताछ शुरू की तो अब aryan khan बहुत बड़े-बड़ी सच्चाइयों से पर्दा जो है उठाता जा रहा है और पिछले चार साल से वो लगातार drugs ले रहा है, इस तरीके का उसने खुलासा किया है। और अब Shahrukh Khan की भी दोस्तों मुश्किलें बढ़ सकती हैं क्योंकि एनसीबी जो है अब उनसे भी पूछताछ करेगी कि aryan khan जो पिछले चार साल से drugs ले रहे थे, आखिरकार आपको इसकी जानकारी थी या फिर नहीं, और अगर थी तो आपने जो है इन सभी मामलों में ढील क्यों डालकर रखी, कौन-कौन से drugs पेडलर हैं जो कि aryan khan से जो है drugs, aryan khan को दरअसल drugs दिया करते थे। क्योंकि पिछले चार साल का जब दोस्तों रिकॉर्ड निकाला जाएगा तो यकीन मानिए बॉलीवुड के और भी स्टार्स एक्सपोज होने वाले हैं, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। aryan khan को सात अक्टूबर तक के लिए एनसीबी की जुडिशियल कस्टडी में रखा गया है, उनसे पूछताछ की जा रही है और अब इस मामले में रिया चक्रवर्ती का भी नाम निकलकर सामने आ रहा है, इसे लेकर मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। तो कुल मिलाकर दोस्तों aryan khan की तरफ से ये बड़ा खुलासा किया गया है कि वो पिछले चार साल से लगातार ड्रग्स ले रहा था। ये स्टेटमेंट, ये aryan khan की तरफ से खुलासा और एनसीबी की जो कड़ी मेहनत है, ये कहीं ना कहीं दोस्तों बॉलीवुड के उन सेलिब्रिटीज़ के मुंह पर तमाचा है जो कि इस बात का जिक्र कर रहे थे कि aryan khan तो जो है एकदम से आ, निर्दोष है, उसे तो फंसाया जा रहा है, वो तो चीफ गेस्ट बनकर गया था क्रूज़ पर। लेकिन जो वहाँ से जो तमाम दोस्तों गांजा, चरस, जो तमाम चीज़ें बरामद की गई हैं, उसे दरकिनार करते हुए बॉलीवुड के स्टार्स जो है aryan khan को सपोर्ट करते हुए दिखाई रहे, दे रहे थे। लेकिन अब उसका खुद का ये कबूलनामा है कि वो शौकिया तौर पर ड्रग्स लेता है और पिछले चार साल से ड्रग्स ले रहा था। इस पर जो है बॉलीवुड के लोग अब क्या कहेंगे, ये भी देखने वाली बात होगी, क्योंकि बहुत सारे लोग सपोर्ट में आ चुके थे। बहरहाल जो दोस्तों ड्रगीवुड है, जो दरअसल अब बॉलीवुड ड्रगीवुड बन चुका है, जिसमें बड़े-बड़े स्टार्स जो है सुशांत सिंह राजपूत के मामले के बाद में आप लोगों ने देखा होगा कैसे एनसीबी के दफ्तर में परेड करते हुए दिखाई दे रहे थे। ये सीधे तौर पर दिखाता है कि जो बॉलीवुड की चमक धमक की दुनिया है वो दिखाने की कुछ और है, लेकिन असलियत इतनी ज़्यादा काली करतूतें इस ड्रगीवुड में होती हैं जिसे समझ पाना आम आदमी के बस की बात नहीं है। बहरहाल जो दोस्तों aryan khan ने खुद ये बड़ा खुलासा किया है कि वो पिछले चार साल से लगातार ड्रग्स ले रहा है शौकिया तौर पर, इसे लेकर आपकी जो भी राय है, आपका जो भी पॉइंट ऑफ व्यू है, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख बताएं। इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगा किसी दूसरे अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में बने बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।